Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर लें ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ chaiti Chhath Puja 2023 में कब है, डेट बताऊँगी, save the date, और उसके बाद बताऊंगी chaiti Chhath क्यों किया जाता है, साल में कितना छठ होता है जो सारे लोग करते हैं वो भी मैं बताऊंगी। तो सबसे पहले आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि साल में कितना छठ पूजा होता है। जी हाँ, साल में तीन छठ पूजा होता है, चैत्र, सावन और कार्तिक। कार्तिक का जो होता है वो भव्य रूप से सारे लोग मनाते हैं, चैत का भी मनाते हैं, और सावन में जो होता है वो बहुत कम ही लोग जो जानते हैं वो करते हैं। और मेरे पास नॉलेज था तो मैं सोची क्यों ना आप लोग को इसके साथ शेयर करूं। और आइए अब जानते हैं, जी हाँ, chaiti Chhath 2023 में कब है और कब से शुरू हो रहा है। तो आइए जानते हैं। 25 मार्च 2023 शनिवार नहा खाई, 26 मार्च 2023 रविवार खरना, जी हाँ इस दिन खरना होगा। और उसके बाद 27 मार्च 2023 सोमवार संध्या अर्घ, 28 मार्च 2023 मंगलवार सूर्य उदय अर्ध पारण। आइए एक बार फिर से आप लोग को बता देती हूँ। 25 मार्च 2023 दिन शनिवार नहा खाए, 26 मार्च 2023 रविवार खरना, 27 मार्च 2023 दिन सोमवार डूबते हुए सूर्य को अर्घ, 28 मार्च 2023 मंगलवार उगते सूर्य को अर्घ और साथ में पारण। chaiti Chhath Puja 2023 में कब है? पूर्वांचल और उत्तरवासियों का प्रमुख त्यौहार छठ पर्व है। ये पर्व नवरात्रि के तर्ज पर वर्ष में तीन बार मनाया जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार एक चैत्र माह में और दूसरा सावन में और तीसरा कार्तिक मास में बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश के साथ पूरे देश में मौजूद पूर्वांचल संस्कृति के लोग पर्व को मनाते हैं। नेपाल के तराई इलाके में पर्व को उल्लास के साथ मनाया जाता है। इस वर्ष 25 मार्च 2023 दिन शनिवार को नहाय खाय के साथ छठ पर्व की शुरुआत होगी। अक्सर पहले पुत्र की प्राप्ति के बाद महिलाएं व्रत को उठाती हैं। पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक छठी मैया को सूर्यदेव की बहन कहा जाता है। मान्यता है कि छठ पर्व में सूर्य उपासना करने से छठ माई प्रसन्न होती हैं और ये परिवार में सुख, शांति, धन धान्य से संपन्न करती है।
सूर्य की उपासना का पर्व साल में तीन बार मनाया जाता है। चैत्र शुक्ल षष्ठी व सावन शुक्ल षष्ठी व कार्तिक शुक्ल षष्ठी, इन तीनों तिथियों को ये पर्व मनाया जाता है। हालांकि कार्तिक शुक्ल षष्ठी को मनाया जाने वाला छठ पर्व मुख्य माना जाता है। कार्तिक छठ पूजा का विशेष महत्व माना जाता है। छठ पूजा तिथि व शुभ मुहूर्त 2023। साल 2023 में चैती छठ पूजा पर्व 25 मार्च से लेकर 28 मार्च तक मनाया जाएगा। षष्ठी तिथि प्रारंभ होगी 26 मार्च को सायंकाल चार बजकर बत्तीस मिनट पर। षष्ठी तिथि समाप्त होगी 27 मार्च को सायंकाल पाँच बजकर संतावन मिनट पर। नहा खाई तिथि होगी 25 मार्च शनिवार, खरना या लोहंडा होगा 26 मार्च रविवार। डूबते सूर्य को अर्घ 27 मार्च सोमवार को। सूर्य उदय का समय होगा 28 मार्च प्रातःकाल छः बजकर चालीस मिनट पर। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये छोटा सा chaiti Chhath video? Please comments करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। मेरे वीडियो को एंड तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद। Thanks for watching, keep support.